Hey guys, welcome back to my channel once again. आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को एक सिल्क के ऊपर काम किया हुआ ZARDOSHI टाइप की साड़ी जो कि पिंक एंड ब्लू में है। और ये पता है दोस्तों, ये सिल्क थोड़ा सा रफ सिल्क है, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा रफ है। ये बिल्कुल भी सिल्क मटेरियल जैसा नहीं है, kind of cotton material and silk mix किया हुआ है। तो इस टाइप की साड़ी तो आपके पास होंगे ही, तो उस टाइप का साड़ी आप कैसे इजीली पहन सकते हो ये हम देखेंगे आज। तो इसको पहनने के लिए हम एज इट इज़ एक नॉट यहाँ पे बांधेंगे। अभी नॉट इसलिए बांधते हैं दोस्तों क्योंकि हमारे, अ, अगर बाई चांस पैर साड़ी में आ जाए तो साड़ी खुले नहीं। तो इस तरीके से आप अपना एक नॉट बांध लीजिए और पीछे के हिस्से में उस एरिया को आप टक इन करते हुए जाइए इक्वल डिस्टेंस, यानी कि आप अगर हिल पहन रहे हो तो हिल का डिस्टेंस आप नाप के ही साड़ी को अपने चारों ओर, आ, टक इन करना स्टार्ट कर लीजिए। तो आप इक्वली देखते हुए आप टक इन करते जाइए अपने चारों ओर। और इस तरीके से आप साड़ी को जब आपके चारों ओर एक राउंड लपेटना हो जाएगा उसके बाद आप राइट हैंड साइड में उसको साड़ी के कॉर्नर को इस तरीके से टक इन कर लीजिए। टक इन करने के बाद आप एक बार उंगली फिरा के सारे जगह देख लीजिए कि सही तरीके से टक इन हुआ है कि नहीं। ये रफ साड़ी टक इन करने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है, तो आप, अ, थोड़ा सा इसलिए थोड़ा सा, अ, स-, मतलब सिक्योर हो जाइए कि चारों ओर आपका साड़ी सही तरीके से टक इन किया हुआ है। इस तरीके से अभी हम पल्लू को जस्ट नॉर्मली लपेट लेंगे। देख सकते हैं ये लपेटने के बाद भी कितना ये, अ, रफ मटेरियल है कि एक जगह सिमट ही नहीं रहा है, कितना ज़्यादा रफ है। तो इसीलिए साड़ी को यहाँ पे जब आप इस तरीके से साड़ी पहनेंगे तो साड़ी को ट्विस्ट कर लीजिए ताकि आपको पहनने में आसानी रहे। उसके बाद हम क्या करेंगे, लेफ़्ट हैंड साइड वाली जो बॉर्डर है उसको खींच के इस तरीके से हम खींच लेंगे और खींच के हम कमर के नीचे वाले हिस्से की ओर लेके आएंगे और अपने जस्ट नवल बटन के नीचे इस तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पे पिन अप कर लेंगे। यहाँ पे हम सेफ्टी पिन से यहाँ पे हम पिन अप कर लेंगे अच्छे तरीके से। उसी के साथ आप पिनअप जब आपका कंप्लीट हो जाए, आप अगर सेटिस्फाइड हो, देन उसके साथ ही आप लेफ़्ट हैंड साइड में थोड़ा सा क्या करिए, थोड़ा सा क्रीज बनाना स्टार्ट कर लीजिए। यानी कि साड़ी को, अ, एंगुलर मोशन में आपको क्या करना है, आपको दो तीन प्लेट्स के जैसा बना के आपको हाथ में लेके समेटना है। आप देख ही सकते हो किस तरीके से किया। अब ये जैसा हो गया, अब जो मेरा राइट हैंड साइड में जो बचा हुआ हिस्सा है उसको हम क्या करेंगे, उसको हम जस्ट उसी एरिया में इस तरीके से पकड़ के हम टकिन कर लेंगे। देख लीजिए ये टकिन हो गया हमारा। उसी के साथ देख लीजिए ये स्टेयर वाली हिस्सा भी क्रिएट हो गया। अभी जो हमने राइट हैंड साइड में साड़ी का हिस्सा वो टकिन करके रखा था उसको हम छोड़ेंगे और लेफ़्ट राइट हैंड साइड से थोड़ा सा जगह छोड़ के हम इस तरीके से छोटे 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 प्लेट्स में हम साड़ी को डिवाइड करके साड़ी को अच्छी तरीके से टकिन कर लेंगे। देख लीजिए आप सही तरीके से इसको इस तरीके से पकड़ लीजिए। आपका अगर इस तरीके से मेरे जैसा थोड़ा बहुत हिस्सा बचा हुआ रहता है, दैट मीन्स वो अगर सही तरीके से टकिन ना हो रहा है प्लीट्स के जगह, तो आप जस्ट प्लीट्स को नॉर्मली सेट कीजिए। ऐसे ही आप झाड़ते हुए आप प्लीट्स को सेट कर लीजिए और सेट करने के बाद पहले तो अपना प्लीट्स को इस तरीके से टकिन कर लीजिए। प्लीट्स को ऑलवेज फर्स्ट आप टकिन कर लीजिए, फिर हम देखेंगे बचा हुआ हिस्से के साथ हमने क्या किया। तो देख लीजिए ये वाला हिस्सा बहुत ही किसी का होता है जो बचा हुआ रहता है, तो हमको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। हम पीछे की तरफ इसे थोड़ा सा बॉडी को झुकाएंगे और साड़ी को हम पीछे की ओर ले जाके उसको जस्ट पीछे इस तरीके से टकिन कर लेंगे। आप उस राइट हैंड साइड में ज़्यादा बॉदर मत होइए, क्योंकि हमारा जो पल्ला है वो राइट हैंड साइड से ही होकर गुजरती है, तो आपको इसलिए ज़्यादा बॉदरिंग होने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम क्योंकि उल्टा पल्ला कर रहे हैं तो हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं उल्टा पल्ला में हमेशा left hand side, left hand के हाथ से हम क्या करेंगे, हमारे जो पल्ला है उसको करने की कोशिश करेंगे। देख लीजिए हमने बॉर्डर को अपना लेंथ, लेंथ समझ लिया और बॉर्डर के हिसाब से ही बाकी का प्लीट्स एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, इस तरीके से छोटे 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 प्लीट्स में हमने साड़ी को डिवाइड कर लिया। उस करने के बाद हम साड़ी को ऐसे खींच के हाथ को ऊपर करेंगे और ऊपर करते हुए आप अगर हाथ को खींच के इस तरीके से ऊपर करते हैं तो आपका लेंथ आपको पता चल जाता है कि कौन सा हिस्सा आपके कंधे तक आने वाली है। तो इस तरीके से उसके बाद आप राइट साइड से आप प्लीट्स को फॉलो करते हुए जस्ट बॉर्डर को फॉलो कीजिएगा और कुछ भी नहीं। बॉर्डर को फॉलो करते हुए आप छोटे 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 हिस्से में साड़ी को इस तरीके से प्लीट्स बनाते हुए आगे बढ़िए। अभी प्लीट्स जब आपका सारा समेटना हो गया तो आप ऑलवेज़ ये कीजिए कि आप उस एरिया में पकड़ते हुए आप सेफ्टी पिन से उसको सिक्योर कर लीजिए। दो तीन सेफ्टी पिन से आप उसको सिक्योर कर लीजिए और सिक्योर करने के बाद आप बाकी का हिस्सा कंप्लीट कीजिए, क्योंकि सेफ्टी पिन से अगर आप सिक्योर करेंगे दोस्तों तो क्या होगा, साड़ी वहीं पे रहेगा। क्योंकि मैंने पहले ही आपको बता चुकी है साड़ी दिखने में तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है पिंक एंड ब्लू में, लेकिन ये पहनने में उतना ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है क्योंकि साड़ी का मटेरियल बिल्कुल रफ़ है, एकदम रफ़ मटेरियल है। आप देख ही सकते हो सिल्क का साड़ी अगर हम पहनते हैं तो इजीली कितना सुंदर से सेट हो जाता है, लेकिन जनरली इसमें मुझे बहुत ज़्यादा मशक्क़त करना पड़ा। फाइनली ये साड़ी हो गया।
आप देख लीजिए साड़ी कितना अच्छे से बैठा हुआ है। इससे बेहतर तो इस रफ मटेरियल की साड़ी आपको नहीं बैठने वाली है। तो आप कोशिश कीजिए थोड़ा सा टाइम आप इन्वेस्ट कीजिए और साड़ी को अच्छी तरीके से पहनिए। जब भी आप इस मटेरियल को साड़ी पहनिए तब थोड़ा कोशिश कीजिए कि आप थोड़ा सा टाइम इसको दें। चलिए इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे समाप्त हुआ। अगर आप आपको मेरा चैनल अच्छा लगा है तो काइंडली लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इससे मेरा मोटिवेशन लेवल और भी हाई होता है। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में।